फार्मेसी गई थी दवाई खरीदने। थोड़ी देर बाद वहाँ एक लड़की आती है जो दुकानदार को इशारे में पैड देने को कहती है, पर लड़का जानबूझकर ना समझने का ढोंग करता है। अरे बहन, तुम गूंगी हो क्या? क्या लेने आई हो वो साफ साफ बता भी तो सकती हो। फार्मेसी का दूसरा लड़का थोड़ा मुस्कुराकर कहता है, इनके पास शायद बहुत ज़्यादा जेली जम गई है जिसकी वजह से ब्रेड लेने आई है। उनके इन गंदे बर्ताव की वजह से लड़की चुपचाप सिर झुका के खड़ी रहती है। तो मैंने उस लड़की को धमकाते हुए कहा, ए लड़की, ड्रग्स खरीदने आई है क्या? तब से क्या इशारा किए जा रही हो? क्या तुम्हें दिखाई नहीं देता कि तुम्हारी चुप्पी का ये लोग मजाक उड़ा रहे हैं? तो तुम सीधे मुंह जवाब क्यों नहीं दे पाती कि आपकी माँ बहनों को जब पीरियड्स होता है तो जो इस्तेमाल करती है मैं वही खरीदने आई हूँ। मैंने फिर लड़कों की तरफ देखा और कहा, ये लड़की तुम्हारी दुकान में कॉन्डोम खरीदने नहीं आई है कि बेशर्मों की तरह हंसे जा रहे हो। इसे बस पैड चाहिए। और जिस पीरियड को लेकर इतना मजाक उड़ा रहे हो, भूल मत जाना तुम्हारी नानी को हुआ था, इसीलिए तुम्हारी अम्मा पैदा हुई। और यही पीरियड जब किसी दूसरी औरत को होता है तो इसमें मजा लेने वाली क्या बात हो जाती है? तुम लोगों की हिम्मत भी कैसे होती है? क्या तुम लोग अपने घर में भी अपने माँ बहनों के साथ ऐसा ही सलूक करते हो? और ये सब सुनते ही शॉप वालों की बोलती बंद हो जाती है, एकदम चुप हो जाते हैं। मैंने उनसे कहा, भैया दिल से इंसान बनिए, औरतों का सम्मान कीजिए। औरतों के पेट में स्वर्ग है, उनके पैरों में स्वर्ग है। औरतें पवित्र होती हैं। औरतों का अपमान करके अपनी ही माँ, बहनों और स्त्री को कलंकित मत कीजिए। मेरा विरोध देखकर उस लड़की के मन में भी थोड़ा साहस आया। फिर उस दुकानदार की तरफ गुस्से में देखकर कहा, हाँ भैया, काफी ज्यादा जेली जम चुकी है मेरी, तो क्या प्लीज आप मुझे ब्रेड का पैकेट दे सकते हैं? कल मैं अच्छे से ब्रेड में जेली लगाकर आपको दे जाऊंगी, ताकि आपका सुबह का नाश्ता वो जेली वाले ब्रेड से काफी अच्छे से हो जाए। मेरी वजह से उस लड़की के मन में जो साहस आया, ये देखकर मैं बहुत खुश हुआ और उस दुकान से निकल गया। और थोड़ी दूर जाते ही मुझे लगा कि वो लड़की मुझे पीछे से बुला रही है, तो मैं रुक गया और वो लड़की मेरे पास आकर बोली, thank you भैया। मैं शुरू में ही उसको रोक देती, पर दुकान में इतने सारे लोग थे कि मैं थोड़ी शर्मा गई। फिर जब आपने विरोध किया तो दिल को थोड़ा साहस मिला। फिर मैंने मुस्कुराते हुए कहा, एक लड़की शर्माएगी यही तो स्वाभाविक है, पर तुम्हारे शर्म को कोई तुम्हारी कमजोरी समझ रहा है और ये सही नहीं है। तुम्हें इसका विरोध करना चाहिए। हमेशा याद रखना कि पीरियड की वजह से शर्माओ मत। पीरियड्स होना तो मातृत्व की निशानी है। पृथ्वी में मानव जाति को बजाय रखने का एक साधन है। जो पीरियड्स को लेकर हंसी मजाक तमाशा करते हैं, औरतों को हमेशा उन घटिया मानसिकता वाले लोगों को सही जवाब देना चाहिए। पीरियड्स मतलब एक औरत के मातृत्व की शुरुआत।